जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड के प्रमुख खनिज और उद्योग को देखने का प्रयास करेंगे। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे आप झारखंड का कोई भी एग्जाम दे, जेपीएससी दे, JSSC का कोई एग्जाम दे, चाहे झारखंड पुलिस दे, उत्पाद पुलिस दे, जो भी एग्जाम देंगे तो यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है खनिज से और उद्योग से। तो इसको पूरा विस्तार से हम देखेंगे, मतलब कि वही क्वेश्चन को देखेंगे जो बार बार पूछा जाता है, ठीक है, वही खनिज उद्योग को देखेंगे जो बार बार पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पर सब कुछ रखने का प्रयास किया गया है, क्योंकि बहुत सारा बताने के बाद याद ऐसे भी नहीं होगा, तो वही पढ़ते हैं जो सीधे तौर पर पूछा जाता है, ठीक है। तो देखते हैं एक एक करके, खनिज को देखेंगे, फिर उसके बाद उद्योग को देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले प्रमुख खनिज कहाँ प्राप्त होता है, यही पूछता है कि कौन सा स्थान से प्राप्त होता है, किस प्रकार का खनिज होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कोयला को, ठीक है। तो कोयला जो है हमारा कहाँ पाया जाता है, तो दामोदर घाटी क्षेत्र में पाया जाता है। देखिए दामोदर घाटी क्षेत्र जो है उसमें पूरा तरीका से धनबाद उनबाद वाला क्षेत्र आ जाएगा, झरिया चंदन क्यारी वाला आ जाएगा, ठीक है, कर्णपुरा क्षेत्र आ जाएगा। ये सब जो है कहाँ पे आ जाएगा, तो ये मतलब दामोदर नदी घाटी क्षेत्र में, मतलब दामोदर नदी घाटी क्षेत्र में जो जो पड़ता है वो आ जाएगा। झरिया, चंदन क्यारी जो बोकारो वाला, फिर रामगढ़ का क्षेत्र आ जाएगा, बोकारो कर्णपुरा का क्षेत्र आ जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है। अभी जो टंडवा क्षेत्र है वो इसमें आ जाएगा। टंडवा जो क्षेत्र है जहाँ से कोयला निकाला जाता है तो वो चतरा वाला क्षेत्र भी इसमें आएगा, ठीक है। और यहीं पर अगर देखा जाए तो पीपरवार जो है एशिया का सबसे बड़ा, अगर देखा जाए तो कोल वासरी है पीपरवार, जो चतरा में है। पहले करगली था, अब पीपरवार हो गया है, ठीक है। इसके बाद बोकारो कोल वासरी क्षेत्र है, जो बोकारो कोल वासरी क्षेत्र आप सबको पता है, बोकारो क्षेत्र में पड़ेगा ये। अजय नदी का जो बेसिन क्षेत्र है ये आप देखेंगे तो पूरा तरीका से राजमहल में पड़ेगा। राजमहल क्षेत्र में भी कोयला है, जैसे ललमटिया कोयला क्षेत्र अगर देखेंगे तो गोड्डा में पड़ता है। तो इस तरह का कोयला क्षेत्र देखने को मिलेगा। अजय नदी घाटी क्षेत्र हो गया, राजमहल बेसिन क्षेत्र भी हो गया, राजमहल पहाड़ी क्षेत्र वाला एरिया में भी कोयला मिलता है, ठीक है। और उत्तरी कोयल बेसिन क्षेत्र जिसमें गढ़वा उढ़वा पलामू वाला क्षेत्र जो पड़ता है वो है, तो यहाँ कोयला मिलता है। झारखंड में जो है 90% कोकिंग कोल प्राप्त होता है, 90% जो होता है कोकिंग कोल, ठीक है, कोकिंग कोकिंग कोल ये 90% प्राप्त होता है। और सबसे ज़्यादा झरिया से अभी हम लोग क्या करते हैं तो कोयला को मतलब देते हैं, पूरा भारत में सबसे ज़्यादा कोकिंग कोल जाता है झरिया क्षेत्र से। और हम जो यहाँ पर कोयला देते हैं वो 90% देते हैं, मतलब सबसे ज़्यादा कोयला हम ही देते हैं, ठीक है। और ये किस प्रकार का कोयला होता है, बिटुमिनस प्रकार का। एंथ्रासाइट प्रकार का कोयला तो पाया जाता है जम्मू कश्मीर में, हमारे यहाँ पाया नहीं जाता है, ठीक है।
कोयला भंडारण में हम पहले स्थान पर हैं, फर्स्ट स्थान पर है भंडारण में, और उत्पादन में अभी जो है छत्तीसगढ़ के बाद हम दूसरे स्थान पर आते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा। कहीं कहीं आपको तीसरा स्थान में मिलेगा, मतलब छत्तीसगढ़ के बाद उड़ीसा लिख देता है और उसके बाद झारखंड। तो हम जो है करंट डाटा देखे थे तो छत्तीसगढ़ फर्स्ट में है उत्पादन में, और सेकेंड में कौन है तो झारखंड, और भंडारण में झारखंड ही है। तो ये सब याद रखिएगा। और अभी बहुत अच्छा एक ट्रिक बताएंगे मैप से। देखिए यहाँ मैप लिए हैं ना, कैसे आप लोग निकालेंगे कि कोयला कहाँ पाया जाता है, लोहा कहाँ पाया जाता है, तेल उल वाला क्षेत्र कहाँ पाया जाता है। तो एक बेसिक समझ हम, हम इस मैप में बताएंगे, तो वो थोड़ा लास्ट में बताएंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लो अयस्क, लो अयस्क इंपॉर्टेंट है। जैसे कि पश्चिमी सिंहभूम जो है वो लो अयस्क के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है, जैसे नोवा मुंडी, गोवा, बादाम पहाड़ी, ठीक है, जामदा और चिरैया, ठीक है। तो बादाम पहाड़ी और चिरैया, जामदा, ये बार बार पूछा जाता है, हालांकि सब पूछा ही जाता है। लो अयस्क में जब भी पूछेगा तो पश्चिमी सिंहभूम का नाम लेना है, उसमें नावा मुंडी, उसके बाद नोवा मुंडी इसी को बोलते हैं, इसको, इसके बाद गोवा, उसके बाद जामदा, ठीक है, जामदा, बादाम पहाड़ी और चिरैया, ये क्षेत्र याद रखना है। मैग्नीज जो है लो अयस्क में चार प्रकार का लो अयस्क होता है, बताइएगा कौन कौन होता है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और हमारे यहाँ कौन सा लो अयस्क पाया जाता है। देखिए मैग्नीज जो है ये भी एक प्रकार से लो अयस्क में ही काउंट होता है और ये सिंहभूम में पाया जाता है, पश्चिमी सिंहभूम में पाया जाता है, तो याद रखेंगे। टीन हो गया, टीन जो है वो हजारीबाग के क्षेत्र में पाया जाता है। फिर उसके बाद अगर देखेंगे टंगस्टन, टंगस्टन भी हजारीबाग में पाया जाता है। टंगस्टन जो बिजली का बल्ब होता है उसका फिलामेंट जो है वो टंगस्टन का बना होता है, मतलब जल्दी गलता नहीं है। 3500 डिग्री सेल्सियस उसका ये होता है, मतलब इतना के बाद उसको गर्म करेंगे तब गलेगा, तो कुल मिलाकर ये गलता नहीं। इसलिए विद्युत का बल्ब जो होता है, थर्मा एडिसन जो खोज किया था वो बल्बा में यही लगा रहता है, ठीक है, टंगस्टन जो कहाँ से मिलता है तो हजारीबाग के क्षेत्र से। पायराइट, पायराइट भी हजारीबाग क्षेत्र से मिलता है। तो टंगस्टन, टीन, टंगस्टन और पायराइट हजारीबाग से। पायराइट क्या होता है पता है ना, महिला लोग देखते हैं जो झुमका खरीदती है रोडवा में फुटपाथवा पर बहुत जो चमकते रहता है, ठीक है, सनलाइट पड़ता है तो ऐसा चमकेगा कि जैसे हीरा है, लेकिन वो रहता है पायराइट, झूठा सोना इसको बोलते हैं। सब महिला लोग का भीड़ अगर देखेंगे तो पूरा फुटपाथ में यही वाला लेते हुए रहेगा, क्योंकि उतना ज़्यादा पहले हम भी सोचते थे कि सोना इतना सस्ता है जो फुटपाथवा पर सब कोई भी लगा करके किलो के भाव से बेचता है, लेकिन बाद में पता चला कि वो पायराइट है, ठीक है। कुल मिलाकर वो झूठा सोना होता है, मतलब सोना जैसा दिखता है लेकिन सोना होता नहीं। सोना उस तरह बिकने लगेगा तो हो गया खेती, ठीक है। आप देखते हैं मतलब ज़्यादा बहुत लोग बोलता है कि लड़की बड़ी शर्मीली होती है, ऐसा लोग को सुने होंगे कहते हुए कि बहुत शर्मीली शर्मीली होती है, लेकिन एक्चुअली में शर्मीली लड़की लोग नहीं होती है। जितना फुटपाथ पर सामान बिकने वाला देखेंगे सब लड़की लोग खरीदती हैं, चाहे जुत्ती हो, चाहे ये का necklace, neck band, lipstick, powder, ठोड़ रंगने वाला जो भी है, सब मतलब आपको फुटपाथ पर लड़की का मिलेगा, ठीक है। लड़का का कभी फुटपाथ पर कोई सामान नहीं मिलता है, ठीक है। तो ज़्यादा शर्मीली लड़की लोग नहीं होती है, लड़का लोग होता है, इसलिए फुटपाथ पर कोई चीज़ खरीदता नहीं है, ना कोई चीज़ मिलता है लड़का लोग के लिए। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर चूना पत्थर, चूना पत्थर जो है वो पलामू में भी मिलता है, गढ़वा में। एक्चुअली में जो आप देखेंगे अच्छे तरीका से तो जो आपका विंध्याचल पर्वत श्रृंखला जो है वो मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र से वो चूना क्षेत्र है, चूना पत्थर का क्षेत्र है, तो वही वाला पहाड़िया घुसा हुआ इधर पलामू क्षेत्र में गढ़वा में, तो यहाँ पर भी चूना पत्थर पाया जाता है। डोलामाइट और ग्रेफाइट भी पलामू गढ़वा में पाया जाता है, ये याद रखेंगे। बॉक्साइट भी पाया जाता है, ठीक है, बॉक्साइट यहाँ पर लिखे नहीं, बॉक्साइट जो है वो भी पलामू में पाया जाता है। एल्युमिनियम का ये अयस्क है, बॉक्साइट किसका अयस्क है? एल्युमिनियम का अयस्क है, और ये पलामू क्षेत्र में पाया जाता है। तो बॉक्साइट हो गया, डोलामाइट हो गया, ग्रेफाइट हो गया, चूना पत्थर हो गया, सब पलामू। और गढ़वा नहीं भी, गढ़वा ज़्यादातर ऑप्शन नहीं रहता है, पलामू रहता है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसके बाद आगे है तांबा। तांबा कहाँ मिलता है? तो ये आपको घाटशिला पूर्वी सिंहभूम में देखने को मिलेगा। तांबा कहाँ मिलेगा? घाटशिला पूर्वी सिंहभूम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है यहाँ पे एस्बेस्टस। एस्बेस्टस जो होता है वो सरायकेला खरसावां और इसके बाद पश्चिमी सिंहभूम भी मिलेगा, ठीक है। पश्चिमी सिंहभूम में भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा सरायकेला खरसावां में। अरे वो जो आप देखते होंगे जो घर के ऊपर में छत में लगाता है, वो टिनवा वाला लगाता है, तो टिनवा वाला नहीं, मतलब एक रहता है सीमेंट जैसा, तो सीमेंट जैसा जो लगाया जाता है ना उसी को कहते हैं एस्बेस्टस। और ये जो है सरायकेला खरसावां में और आपको यहाँ पे पश्चिमी सिंहभूम में देखने को मिलेगा, ठीक है। यूरेनियम बहुत इंपॉर्टेंट है। यूरेनियम जो है जादूगोड़ा में मिलता है, और जादूगोड़ा कहाँ पे है? तो पूर्वी सिंहभूम, ठीक है, सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, ठीक है, याद रखेंगे। थोड़ा आज बोल नहीं पा रहे हैं, थोड़ा हमको वीकनेस लग रहा है, पता नहीं एकाएक थोड़ा तबीयत खराब जैसा लग रहा है, तो इसीलिए हम उतना अच्छा से बोल नहीं पा रहे होंगे, लेकिन कोई बात नहीं है। हम सोचे कि आज छोड़ देते हैं, लेकिन फिर कहें नहीं पढ़ाएंगे, ठीक है, क्योंकि पढ़ाना ज़रूरी है, सबका एग्ज़ाम है। खनिज और उद्योग से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि हर एग्ज़ाम में दो तीन क्वेश्चन पूछेगा। चालीस परसेंट हमारे यहाँ खनिज है, तो कुल मिलाकर यहाँ से क्वेश्चन बनता है पूछने का, राइट भी बनता है। देखिए तो जादूगोडा जो है यूरेनियम के लिए फेमस है और ये आपको मतलब कहाँ पर मिलेगा, पूर्वी सिंहभूम में मिलेगा। जलगोडा धनबाद में है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अबरक। अबरक जो है वो कोडरमा गिरिडीह में देखने को मिलेगा। तीसरी उसरी क्षेत्र गिरिडीह का जो है वो तीसरी उसरी क्षेत्र में मिलेगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ रहेगा तीसरी उसरी क्षेत्र का। तो ये गिरिडीह में है और कोडरमा में है। आप तीसरी उसरी जाएंगे ना, अगर मान लेते हैं कोई लड़का वहाँ तीसरी में शादी कर लिया तो उसकी बीवी हमेशा तीसरी के रहेगी, मतलब कि उसकी <laughs> नहीं होगी, वो तीसरी की रहेगी, ठीक है। कुल मिला के बीवी एक नंबर, दूसरा नंबर उसका हस्बैंड और तीसरा दूसरे दुनिया का, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। अबरक जो है यहाँ फेमस है, वो जो है यहाँ इम्पोर्टेंट रहेगा कोडरमा और गिरिडीह, ठीक है। ये अब चमकती हुई भूमि भी कहा जाता है कोडरमा को, माइका कैपिटल भी कोडरमा को कहा जाता है, ठीक है। बेटोनाइट, बेंटोनाइट जो होता है वो क्या है, साहेबगंज में मिलता है। एक्चुअली में बेंटोनाइट क्या होता है, मुल्तानी मिट्टी होता है। जो लड़की लोग मुहुआ पर चौपत्ती है ना, उसको कहते हैं बेंटोनाइट, ठीक है। एकदम बारीक कण वाला मिट्टी होता है। और देखते हैं महिला लोग एकदम रतवा में लगा के सो के उठेगी, फिर उसके बाद दिनवा में करेक करेक हो जाएगा। अगर आधा इंजोरिया में देखे ना तो फिर उसके बाद आपको जो एकदम हार्ट अटैक आएगा वो तो भयानक तरीका से आएगा। तो ये सब महिला लोग जो पोतती है वही है बेंटोनाइट, साहेबगंज से मिलता है। इसको मुल्तानी मिट्टी भी बोलते हैं, दो तीन बार एग्जाम में पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे सोना और जो चांदी है, और यहाँ पर थोरियम, थोरियम सोना चांदी ये कहाँ पर मिलता है, तो ये रांची में मिलता है, ठीक है, याद रखेंगे। और चांदी जो है यहाँ से इम्पोर्टेंट है कि झारखंड में चांदी साफ करने का कारखाना स्थित है टुंडू में, ठीक है, टुंडू में, तो याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। सबसे ज़्यादा जो फेमस है, जो इम्पोर्टेंट है आप लोग को याद करना, ये मतलब कि, कि पूरा भारत में एक यहीं पर मात्र मिलता है, ठीक है, तो ये याद रखना है यूरेनियम जादूगोडा, ठीक है। देखिए यहाँ बेसिक बात समझ लीजिए जो इम्पोर्टेंट रहेगा, ये हम जो विभाजन कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर देखा जाए तो ये ऊपर वाला जो एरिया है, ये ऊपर वाला एरिया में यहाँ पे अधात्विक खनिज पाया जाएगा, जैसे कि कोयला पाया जाता है, यहाँ पे कोयला पाया जाता है, चूना पत्थर, चूना पत्थर पाया जाएगा, ठीक है, पत्थर पाया जाएगा। यहाँ पर देखेंगे तो आपको अबरक पाया जाएगा, इस एरिया में अबरक, अबरक पाया जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो ग्रेफाइट पाया जाएगा, ग्रेफाइट पाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद डोलामाइट पाया जाएगा इस ऊपर वाला एरिया में, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट कोयला होता है, तो अधात्विक खनिज यहाँ पर पाया जाता है। और नीचवा वाला एरिया में, ठीक है, इसका देखेंगे तो नीचे वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया है, थोड़ा एक इसको दूसरा कलर से कर देते हैं क्योंकि आप लोग को ज़्यादा समझ में आएगा, नहीं तो सब गड़बड़ा के रख देंगे। तो ये वाला जो एरिया दिख रहा है, ये एरिया, इसमें ना ज़्यादातर आपको धात्विक अयस्क पाया जाएगा, जैसे यहाँ पर लोहा पाया जाएगा, लोहा पाया जाएगा, फिर उसके बाद तांबा पाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मतलब अगर देखा जाए तो यहाँ पर मैग्नीज पाया जाएगा, मैग्नीज पाया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो खनिज है वो नीचवा में पाया जाता है। तो याद कर लीजिएगा, नीचे में जैसे जिला है पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, उसके बाद पश्चिमी सिंहभूम, ये सब ऊपर वाला जिला आप सब याद रखिएगा। तो ये जो बेसिकली बांटा जाता है इसको थोड़ा याद रखिएगा। बीच वाला जो जोन है थोड़ा सा बीच वाला, उसमें लिक्विड पाया जाता है, थोड़ा लिक्विड अयस्क यहाँ पर लिक्विड जो ईंधन पाया जाता है। जैसे कि आप धनबाद क्षेत्र में, चाहे आप झारखंड का रांची को क्षेत्र है, उसमें बोला जाता है कि यहाँ पे जो है तेल मिल सकता है, फ्यूजल फ्यूल जो है यहाँ पर मिल सकता है। तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये याद रखना कि बीच में थोड़ा सा लिक्विड मटेरियल आपको मिलता है जो यहाँ पर गैस फॉर्म में होता है, चाहे तरल फॉर्म में होता है, जो आपका ईंधन के रूप में कार्य करेगा सो मिलता है। ठोस ईंधन ऊपर मिलता है और नीचे लोह अयस्क का मिलता है। तो इतना बात याद रखिएगा, आपसे मतलब आपको इतना से कुछ भी चीज़ बाहर नहीं पूछेगा, ठीक है। ये बेसिक समझ के लिए बताएं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट आप देखते हैं प्रमुख उद्योग, ठीक है। प्रमुख उद्योग कौन कौन सा है झारखंड के, उसके बारे में पूरा विस्तार से समझ लेंगे, क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन पूछता है। तो सबसे पहला आता है यहाँ पे Tata iron and steel company. Tata iron and steel company TISCO की स्थापना हुआ था, कब हुआ था तो याद रखेंगे यहाँ पर सबसे पहले ये भारत का जो देखा जाए तो प्रथम सबसे बड़ा लौह इस्पात उद्योग है और सबसे मतलब पहला आधुनिकतम लौह इस्पात उद्योग है, ठीक है। ये भारत का सबसे पहला आधु-, आधुनिकतम लौह इस्पात उद्योग। और दूसरा नंबर में देखा जाए तो ये लौह इस्पात उद्योग है, प्रथम लौह इस्पात उद्योग है, इसको याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है स्थापना। स्थापना कब हुआ था तो स्थापना है 1907 ईस्वी में हुआ था, जमशेद जी नौसरवान जी टाटा के द्वारा हुआ था। जमशेद जी नौसरवान जी टाटा के द्वारा हुआ था, ये अपना सुधार लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद उत्पादन प्रारंभ 1911 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था तो 1911 ईस्वी में उत्पादन प्रारंभ हुआ था। स्थापना 1907 में जमशेद जी नौसरवान जी टाटा द्वारा किया गया था, ठीक है। और ये जो है खरकई, खरकई और एक आपका होता है स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा नदी के संगम पर एक शहर था साकची, ठीक है, साकची। तो साकची शहर पर मतलब शहर था ये, तो यही इसी को नाम दे दिया गया जमशेदपुर। अब ये हो गया जमशेदपुर। तो जमशेदपुर में ये स्थापित है और पूर्वी सिंहभूम में स्थापित है। खरकई और स्वर्ण रेखा नदी के संगम पर स्थित है। साकची शहर पहले था, इसको जमशेदपुर के नाम से स्थापित किया गया है और ये पूर्वी सिंहभूम में स्थित है। ये सब बात याद रखेंगे, ये एकदम सीधे क्वेश्चन पूछेगा, वही बात यहाँ पर लिखे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे बोकारो, ठीक है, बोकारो स्टील संयंत्र। बोकारो स्टील संयंत्र कब बना था? 1964 ईस्वी में बना था।
थर्ड पंचवर्षीय योजना में, तीसरी फाइव ईयर प्लान, ठीक है, five year plan, five year plan तीसरी पंचवर्षीय योजना में बना था। उत्पादन प्रारंभ किया था उन्नीस सौ बासठ से, ठीक है, स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में उत्पादन प्रारंभ किया था, ठीक है। यहाँ पर देखा जाए तो सबसे पहले उत्पादन प्रारंभ ये गलत लिखा हुआ है, इसको देखिए उत्पादन यहाँ पर इसमें नहीं किया था, स्थापना हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में और उत्पादन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी से प्रारंभ हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी से प्रारंभ हुआ था, याद रखेंगे। उत्पादन उन्नीस सौ बहत्तर से चालू हुआ था, स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था तीसरी पंचवर्षीय योजना में। वर्तमान समय में ये भारत का जो भारतीय स्टील प्राधिकरण सेल के अंतर्गत कार्यरत है, ठीक है, सेल के अंतर्गत आता है, सेल के अंतर्गत ये कार्य कर रहा है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है एल्युमिनियम उद्योग। एल्युमिनियम उद्योग जो है इंडियन एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड के द्वारा यहाँ पर देखा जाता है। तो ये जो है भारत का दूसरा सबसे पुराना और दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है कौन, तो ये एल्युमिनियम उद्योग। और ये जो अगर देखा जाए स्थापित कब हुआ था, तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में, स्थान रांची मुरी में हुआ था, ठीक है। यहाँ पर पूरी तरीका से बॉक्साइट को साफ सफाई किया जाता है, अब बॉक्साइट से एल्युमिनियम निकाला जाता है। एल्युमिनियम का तो बड़ी सारा बर्तन उर्तन आप देखबे किए होंगे, ठीक है, तो इसको भी याद रखेंगे, सीधे तौर पर देखने को मिलेगा क्वेश्चन यहाँ से। नेक्स्ट देखते हैं तांबा उद्योग। तांबा उद्योग जो है उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में स्थापित हुआ था और ये स्थान जो है ये पूर्वी सिंहभूम घाटशिला में स्थापित हुआ था। तो पूर्वी सिंहभूम घाटशिला में स्थापित हुआ था और उन्नीस सौ चौबीस में स्थापित हुआ था तांबा उद्योग। ये सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर है सीमेंट उद्योग। सीमेंट उद्योग जो है वो पलामू जापला में उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में स्थापित हुआ था पहला। और इसके बाद झिकपानी पश्चिमी सिंहभूम में मिलेगा, सिंदरी क्षेत्र में लफार्ज का मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एसीसी सीमेंट भी मिलेगा, बहुत सारा खलारी सीमेंट भी मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह का बहुत सारा सीमेंट उद्योग है, तो उतना दिमाग में नहीं रखना है, बस याद रखना है ज़रूरत भर चीज़ जो आपसे पूछा जाता है, ठीक है। Heavy engineering corporation, heavy engineering corporation इसको हम एच ई सी बोलते हैं, ठीक है, एच ई सी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो है कारखानों का कारखाना इसको बोलते हैं, ठीक है, कारखानों का कारखाना, ठीक है, कारखाना, कारखानों का कारखाना इसको बोलते हैं, ये याद रखेंगे। स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था, उत्पादन उन्नीस सौ में प्रारंभ किया था। ये देखेंगे तो जो चंद्रयान मिशन सुने होंगे, ठीक है, उसके बाद आदित्य एल वन मिशन जो सूर्य के लिए अभी है, उसके बाद मंगलयान, ये सब का जो लॉन्चिंग पेड होता है ना वो ये बनाता है हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन रांची। सोच लीजिए, मतलब जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से जो छोड़ा जाता है उसका प्रक्षेपण यान, उसका लॉन्चिंग पेड जो है वो एचईसी बनाती है झारखंड में, ठीक है। तो ये गर्व की बात है। और ये जो बना था किसके सहयोग से, तो चेकोस्लोवाकिया और रूस के सहयोग से बना था। चेकोस्लोवाकिया और रूस के सहयोग से बना था। किसके सहयोग से बना था, तो याद रखना है चेकोस्लोवाकिया और रूस के सहयोग से बना था, ठीक है। इसमें देखेंगे तो तीन प्लांट है, ठीक है, इसमें तीन प्लांट लगा हुआ है, जिसमें एक है हैवी इंजीनियरिंग बिल्डिंग प्लांट। तो हैवी इंजीनियरिंग बिल्डिंग प्लांट जो है रूस बनाया है, हैवी इंजीनियरिंग बिल्डिंग प्लांट रूस बनाया है, ठीक है। और उसके बाद दो है, जैसे हैवी मशीनरी टूल प्लांट, तो ये चेकोस्लोवाकिया बनाया है, चेकोस्लोवाकिया बनाया है। और फाउंड्री फोर्स प्लांट ये जो है वो कौन बनाया है, तो ये भी चेकोस्लोवाकिया बनाया है। तो याद रखेंगे ये तीन प्लांट में दो प्लांट चेकोस्लोवाकिया बनाया, तो ज़्यादातर योगदान किसका है, चेकोस्लोवाकिया का है। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। एक है यहाँ पर उद्योग जो है उर्वरक उद्योग। उर्वरक उद्योग में देखेंगे तो ये धनबाद में स्थापित है, मतलब दामोदर नदी के किनारे में है ये। फिर से चालू करने की बात है। इसका स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था, याद रखेंगे। कांच उद्योग ये भुरकुंडा में है, रामगढ़ में, ठीक है। और सहयोग कौन किया था, तो ये जापान सहयोग किया था। जापान देश के सहयोग से भुरकुंडा में, रामगढ़ में कांच उद्योग बना है। इसको कांच प्राप्त होता है संथाल परगना से, ठीक है, राजमहल के क्षेत्र से कांच मिलता है, कच्चा माल, ठीक है। उसके बाद इसका फिनिश करके बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे लाह उद्योग। भारत में जो कुल लाह का उत्पादन होता है उसमें साठ प्रतिशत झारखंड का क्षेत्र से लाह का उत्पादन होता है, याद रखेंगे। और यहाँ पर भारतीय लाह अनुसंधान संस्थान नामकुम रांची में स्थित है उन्नीस सौ पच्चीस में, कहीं कहीं आपको उन्नीस सौ चौबीस भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ पच्चीस में स्थापित हुआ था लाह अनुसंधान केंद्र रांची नामकुम में, ठीक है। साठ प्रतिशत लाह उत्पादन होता है। अरे लाह जो होता है ना गोंद होता है, अब गोंद जो महिला लोग चूड़ियाँ पहनती है तो ऊपर में ना एकदम लाल पीला हरा ब्लू नीला पीला जो चमकते रहता है, वो साटा किस पर रहता है, तो वो इसी पे साटा रहता है। मतलब कि ये गोंद एक प्रकार से ही गोंद के ऊपर में साटा रहता है और वो चमकता है। और बुरादा वाला रंग उंग में गोंद का प्रयोग किया जाता है, तो वही है लाह, ठीक है, और कोई दूसरा चीज़ नहीं है।
आगे देखते हैं यहाँ पे रेशम उद्योग। रेशम उद्योग जो है यहाँ पर कौन सा है? तसर रेशम। तसर रेशम जो अभी वर्तमान में देखेंगे तो छिहत्तर प्रतिशत उत्पादन झारखंड में होता है, याद रखेंगे यहाँ पे छिहत्तर प्रतिशत उत्पादन होता है यहाँ पे रेशम का, ठीक है। और ये तसर रेशम का होता है। यहाँ पर दो बात और देखना है, एक तो झारखंड, झारखंड का प्रथम औद्योगिक नीति 2001 में बना था और झारखंड की दूसरी औद्योगिक नीति 2012 ईस्वी में बना था, ठीक है। प्रथम औद्योगिक नीति का लक्ष्य जो था 10 प्रतिशत था, लक्ष्य था, ठीक है, लक्ष्य था और मतलब 10 वर्षों के लिए था, ये फाइव ईयर मतलब टेन ईयर के लिए था। और ये दूसरा वाला पाँच साल के लिए बनाया गया था, बारह वाला, ठीक है। तो इसको सीधे तौर पर याद रखना है। एक गोमियो विस्फोटक है, ये छूट गया, ठीक है। गोमियो विस्फोटक, गोमियो, गोमियो विस्फोटक, गोमियो विस्फोटक जो है ना, विस्फोटक, इसका स्थापना कब हुआ था? तो कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा इसका स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। और ये जो है यहाँ पर देखा जाए तो किसके मदद से किया गया था, और ये आईसीआई के मदद से इसका किया गया था, मतलब स्थापना। और याद रखेंगे ये कहाँ पर है, तो बोकारो में है। कहाँ पर स्थित है, तो याद रखना है सीधे बोकारो में, बोकारो में स्थित है, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस तरह से जितना महत्वपूर्ण रहा, जो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो सब बताने का प्रयास किए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड वाला बटन, वो जो बटन सब्सक्राइब वाला होता है, एक बार ज़रूर दबा दीजिएगा। क्योंकि देखिए अभी थोड़ा तबीयत मेरा वीक है, थोड़ा ख़राब है, उसके बाद भी हम पढ़ा रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप लोग का प्यार सपोर्ट मिल रहा है, तो हम कहें कि नहीं पढ़ाना चाहिए चाहे कुछ भी हो। तो फिर से मतलब हम जो है अभी बढ़िया से बोल नहीं पा रहे हैं, उसके बाद भी जो है हम पढ़ाने के लिए तैयार थे कि कुछ भी हो क्लास छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि सब आप लोग का प्यार सपोर्ट मिल रहा है। बस इसी तरह से बनाए रखिए, थोड़ा सा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए इस वीडियो को, ठीक है, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।